हलो व्रीवर्स डेली एल टिप्स में आपका आधिक स्वागत है दोस्तों आज में जो टॉपिक ले क्या आई हूं वो है केसर की फायदे और केसर वाला दूप पीने के फायदे दोस्तों खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ केसर का उप्योग कहीं तरह कि आयूविदिक उप्चार में भी किया जाता है हलके और अपने सुनेरे लाल रंगों के साथ केसर स्वास्त के लिए बहुत ही फायदेमन होता है फ्रेंड्स केसर की खुश्बो बहुत तेज होती है केसर को विभिन प्रकार के विंजनों में डाल कर खाया जाता है फ्रेंड्स इस वीडियो को और आगे बढ़ाने से पहले केसर का पहला फायदा है केसर जखम जल्दी भरे केसर जखम भरने के लिए सबसे अच्छी दवाई है चोट लगने पर इसकी दवाई की तरहा इस्तिमाल करने से जल्दी आराम मिलता है दूसरा है पेट की समस्या करे दूर पेट से जूरी परिशानिया जैसे अपच पेट में ग्यास को दूर करने में केसर मददगार है रोजाना दूद के साथ केसर का सेवन करने से आराम मिलता है तीसरा है शारीरिक उर्जा बढ़ाए फ्रेंट्स केसर शारीरिक उर्जा को बढ़ाने का काम करता है इसके सेवन से पुरुशों में मर्दानगी बढ़ती है मर्दों को केसर बादाम और शेहत का सेवन करने से फायदा मिलता है चोहता है औरतों की परिशानिया करे दूर फ्रेंट सर्दियों में केसर का रोजाना सेवन करने से औरतों की पीरिट से जुरी परिशानिया और गर्भाशे में सूजन जैसी परिशानिया दूर हो जाती है 5. सर्दी और बुखार से राहत सर्दी और बुखार से परिशान हैं तो आप केसर का सेवन कर सकते हैं फ्रेंट्स चलिए जानते हैं केसर वाला दूद पीने के फायदे केसर को दूद के साथ मिलाकर पीने से कई तरह की शारीरिक दिक्कतें दूर होती है ये स्किन के लिए भी बहुती फायदेमन है रोजाना रात में दूद और केसर का सेवन करने से नीम भी अच्छी आती है केसर को दूद के साथ पीने से शारीरिक शक्ती बढ़ती है किड्मियों लीवर के लिए भी केसर काफी फायदेमन होता है ये ब्लाइडर और लीवर की समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है और रप्त शुद्धी करन करता है अर्थरेटीस के मरीजों के लिए भी केसर बहुत लापकारी होता है ये जोडों के दर्ट से भी रहाद दिलाता है ये ठाकान को दूर करने और मालस्पेशियों को रहत पहुँचाने का काम करता है उस तो अनिद्रा की शिकायत को दूर करने में भी केसर काफी उपयोगी होता है इसके साथ ही ये अवसाथ को भी दूर करने में मदद करता है रात को सोने से पहले दूद में केसर डाल कर पीने से अनिद्रा की शिकायाद दूर होती है केसर में क्रोसिन नाम का तत्व पाया जाता है जो वग्यानिक रूप से बुखार को दूर करने में उप्योगी माना जाता है इसके साथ ही ये एक एकागरता, स्मरन शक्ति और रिकॉल्स क्षमता को भी बढ़ाने का काम करता है आखों की परिशानी को दूर करने में भी मददगार होता है केसर ये हालिया शोद में ये बात सामने आई है कि जिस प्रति भागी ने केसर का सेवन किया उसकी नजरें बहतर रही, ये मुतिया को दूर करने में भी मदद करता है फ्रेंट्स केसर को दूर के साथ पीने से शारिरिक शक्ति बढ़ती है इसके अलावा केसर का प्रयोग शरीर के लिए बहुत फादिमन होता है गर्भवस्ता के दौरान केसर युक्त दूद पीने के फादि फ्रेंट्स हाँ, केसर दूद पीने से कोई नुकसान नहीं है लेकिन केसर या फिर जाफरान का सेवन संदूलित मातरा में ही करे और वो भी साफधानी बड़ते जो आप किसी भी घरेलू नुसके आफित जड़ी बूती के इस्तेमाल में करती हों अधियायनों से पता चलता है कि रक्तिचाप और गर्भवस्ता में होने वाली मनोदशा को कम कर सकते है लेकिन बड़ी मातरा में ये गर्भाशे उत्तेजक के रूप में कार्य करता है और संकूचन प्रारम कर सकता है परम परागत रूप से माना जाता है कि केसर्स चिकित्सा गुनों से प्रचूर है माना जाता है एंटन दूर करता है और जब आप इसे गर्भवस्ता में लेंगी तो हो सकता है कि आपको एंटन और पेड़न से कुछ आराम भी मिले साथ ही ये भी माना जाता है कि पाचन प्रनाली को सुधानने के अलावा ये गर्भवती महिला की भूख की वुरुद्धी भी करता है फ्रेंट्स बरहाल आप इसे गर्भवस्ता में किसी भी समय लेना आराम कर सकती है दूद्ध प्रटीन और क्याल्शियम का उतकुष्ट त्रोथ है और केसर में प्राकुरुतिक चिकित्ष्य गुन है गर्भवस्ता के दौरान दूद्ध का एक गलास केसर दो तार डालना ठीक है आप स्वात के लिए अन्यवेंजनों में भी केसर का प्रयोग कर सकती है बिर्यानी, खीर, लसी और परंपरागत भात्य मिश्टानों में केसर एक एहम भुमिका निभाता है दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखे कि जो केसर आप बाजार से खरीदती हैं वो उच्छ क्वालिटी वाला हो क्योंकि केसर अक्सर मिलावती पाया जाता है इसे लिए हमेशा ब्रैंडेट पैकेट खरीदें जो आईएसाई के ब्रेडमाप के साथ होता है और जिसे सरकार की मनजूरी दी गई होती है हमेशा लेबल को पढ़ने और स्मापित तिथियों की जांच करिए फ्रेंड्स अक्सर गर्भवस्ता के दोरान घर के बड़े बुड़े प्रतीदिन केसर युक्त दूद पिने की सरहा देते है कुछ लोगं का ये मानना है कि ऐसा करने से बच्चे की रंगत में निखार आएगा ये एक मिठक है तथा इसका कोई वेग्यानिक प्रमा नहीं है आपके बच्चे का रंग अनुवानशिक है ना किसी खिस्म के खाने से उसका संबन है यदि आपकी या फिर आपके पती या फिर आप दोनों के नस्दी की रिश्यदारों का रंग साफ है तो हो सकता है आपके बच्चे की तवचा भी गोरी हो तो friends ये थे केसर के फायदे और केसर वाला दूद पीने के फायदे आप भी इसका सेमाल करके इसका फायदा उठा सकते हैं Thank you for watching this video Please like, share and subscribe our channel Thank you, bye